जय जय श्री हरिवंश, प्रणाम। प्रभु की कृपा पूर्ण प्रेरणा एवं गुरु प्रसाद से एक नवीन चिंतन का, एक नवीन चर्चा का आज मंगलाचरण करते हैं। एक बार परम मंगल में श्री हरि का नाम लेकर। श्री राधे गोविंदा मन भज ले हरि का प्यारा नाम है। श्री राधे गोविंदा मन भज ले हरि का प्यारा नाम है। गोपाला हरि का प्यारा नाम है, नंद लाला हरि का प्यारा नाम है। श्री राधे गोविंदा मन भज ले हरि का प्यारा नाम है। श्री राधे गोविंदा मन भज ले हरि का प्यारा नाम है। गोपाला हरि का प्यारा नाम है, नंदलाला हरि का प्यारा नाम है। श्री राधे गोविंदा मन भज ले हरि का प्यारा नाम है। राधे राधे गोविंद गोविंद राधे, राधे राधे गोविंद गोविंद राधे, गोविंद राधे गोपाल राधे, गोविंद राधे गोपाल राधे। श्री राधे राधे गोविंद गोविंद राधे, राधे राधे गोविंद गोविंद राधे, गोविंद राधे गोपाल राधे, गोविंद राधे गोपाल राधे। श्री राधे राधे गोविंद गोविंद राधे, श्री राधे राधे गोविंद गोविंद राधे। श्री सद्गुरु चरणारविंदो जयति। तो आज चर्चा का आरंभ करते हैं महाभारत के एक प्रसंग से। आप सबने सुना होगा, वीर अभिमन्यु का प्रसंग है। बड़ा सुंदर चरित्र है, बड़ा उत्तम चरित्र है, मुझे बड़ा प्रिय है। और मुझे उससे भी प्रिय है इस घटना में छिपा मर्म, संदेश, संकेत। तो क्या हुआ? अभिमन्यु, वीर अभिमन्यु, गांडीवधारी अर्जुन और सुभद्रा के पुत्र अभिमन्यु, श्री कृष्ण की कृपा से उन्हें चक्रव्यूह में घुसना तो आता था, पर चक्रव्यूह का भेदन करके उससे बाहर निकलना नहीं सीख पाए। और क्या घटा, क्या हुआ, सब जानते हैं। एक साथ टूट पड़े अनेक कौरव उस, उस बालक पर, उस वीर बालक पर। बड़ी देर तक उस पर आघात करते रहे, प्रहार करते रहे, उसके प्राण निकलने नहीं दे रहे थे। जितनी पीड़ा दे सकते थे उसे दी, जितना कष्ट उस बालक को दे सकते थे दिया, और प्राण नहीं निकलने दिए। अंत में कर्ण ने आकर आघात किया और वीर अभिमन्यु वीर गति को प्राप्त हुए। अर्थात बहुत कष्ट पाया, बहुत पीड़ा पाई। और उस चक्रव्यूह का भेदन करना कौन जानता था? क्या तो श्री कृष्ण जानते थे या स्वयं अर्जुन जानते थे। तो जैसा मैंने कहा कि ये चरित्र वीर अभिमन्यु का चरित्र है, श्रेष्ठ चरित्र है, उत्तम चरित्र है, जीवन में वीरता, शौर्य और पराक्रम को जगाने वाला चरित्र है। पर इस चरित्र के साथ साथ इस, इस कथा में एक संदेश छिपा है, एक गहन संदेश, एक गहन गंभीर चिंतन ये प्रसंग देता है, ये कथा देती है। और एक बात निवेदन करता हुआ मैं आगे बढ़ूं कि पुराणों में जितने भी प्रसंग हैं, जितनी भी कथाएं हैं, वो इतिहास तो है ही, वो काल क्रम में घटी एक घटना तो है ही, लेकिन वो अपने माध्यम से एक बहुत बड़ा संकेत और एक बहुत बड़ा संदेश देती है। यदि उसे जान लिया जाए, उसे समझ लिया जाए, तो जीवन में, जीवन में बहुत सकारात्मक परिवर्तन बड़ी शीघ्रता से लाया जा सकता है। हमारे यहाँ जो भी कथा है वो केवल कोरी कहानी नहीं है, वो मन की व्यथा दूर करने में समर्थ है। और संत तो कहते कम सुखम स्थापयति इति कथा, जो जीवन में सुख की स्थापना कर दे वो कथा है। जो जीवन में सुख की स्थापना कर दे, अर्थात जो सदा सदा के लिए दुख, अवसाद, विषाद, पीड़ा, निराशा, भ्रम, भूल के अंधकार को दूर करके जो सुख का उजास जीवन में ले आए वो कथा है। तो मैं आप सबसे निवेदन करना चाहूँगा, सुनिए, जब भी सुनिए मनोयोग पूर्वक सुनिए, ध्यान से सुनिए, बार बार सुनिए। कथा कुछ कहना चाहती है, वो काल क्रम में घटी कोई घटना वो आपको मुझे कुछ बताने, कुछ सिखाने, कुछ समझाने के लिए है, वो जगाने के लिए है। जी हाँ, कथा जागृति भी लाती है। और मैं तो कहूँगा कि मोह निद्रा में सोए जीव के लिए कथा ही जागृति लाती है, वही जागरण लाती है, वही वो सूर्य की पहली किरण देखकर जैसे मन में एक उल्लास, एक आनंद प्रस्फुटित होता है, जैसे जीवन गतिमान होता है, घोर अंधकार भरी उस रात्रि से निकल कर आने के बाद जैसे ही सूर्य का दर्शन किया जाता है तो मन में पवित्र भाव स्फुरित होते हैं। ऐसे ही जन्म जन्म से मोह निशा में, मोह निद्रा में सोया हुआ जीव जब इस कथा के प्रसाद से प्राप्त उस प्रकाश का दर्शन करता है, सुख पाता है। इसीलिए मैंने कहा जो जीवन में सुख की स्थापना करे वो कथा है। तो मैं कह रहा था कि महाभारत में घटा ये प्रसंग बड़ा उत्तम प्रसंग है, बड़ा श्रेष्ठ प्रसंग है, जीवन में पराक्रम की वृद्धि करने वाला ये प्रसंग है, पर उसके साथ साथ एक बड़ा गहन संदेश छिपा है इस प्रसंग में। तो वीर अभिमन्यु हैं, अर्जुन के पुत्र हैं। वो अर्जुन के पुत्र हैं। अर्जुन कौन है? वो श्री कृष्ण की विभूति हैं। तो एक प्रकार से अभिमन्यु जो हैं वो कृष्ण के ही अंश हैं और उन्हें चक्रव्यूह में जाना तो आता है, चक्रव्यूह में प्रवेश करना तो आता है, लेकिन चक्रव्यूह का भेदन करके उससे बाहर निकलना नहीं आता। चक्रव्यूह का भेदन करना या तो श्री कृष्ण जानते हैं और या फिर अर्जुन जानते हैं। श्री कृष्ण कौन है? नारायण है। और अर्जुन कौन है? नर है। श्री कृष्ण भगवान हैं, अर्जुन भक्त हैं। तो कहने का तात्पर्य ये है कि आपकी मेरी दशा भी अभिमन्यु जैसी ही है। इस संसार रूपी चक्रव्यूह में हमें प्रवेश करना तो आता है, चिंतन से, विचार से, वृत्ति से, कर्म से इस संसार में हम प्रवेश करना तो जानते हैं, लेकिन इस चक्रव्यूह से निकलना आपको मुझे नहीं आता। एक बार कबीर साहब से किसी ने पूछा कि गीता कहती है कर्म करने में जीव स्वतंत्र है, कितना स्वतंत्र है, जीव के पास कितनी स्वतंत्रता है? क्योंकि एक और रामचरितमानस कहती है कि परबस जीव स्वबस भगवंता। जीव कहाँ स्वतंत्र है? जीव तो परतंत्र है। जीव तो इच्छा की, वासना की, कामना की बेड़ी में बंधा अनंत काल से इस इस आ, संसार में दुख रूप भोग को भोग रहा है और पीड़ा पा रहा है। दुख आलयम शाश्वतम ऐसा आ, कहा गया है, सुना गया है और महापुरुषों के द्वारा समझा भी गया है। तो पूछा कबीर साहब से किसी ने कि भाई आखिर कितना स्वतंत्र है जीव कर्म करने में? तो कबीर साहब मुस्कुराए। उन्होंने कहा कि किसी भी दिशा में एक पांव रखिए, आप स्वतंत्र हैं, किसी भी दिशा में एक पांव रख दीजिए। अब उस व्यक्ति ने अपना पांव जो था पूर्व दिशा की ओर उठा दिया। कबीर जी ने कहा कि अब दूसरा पग दक्षिण में रखिए। वो कहने लगा ये कैसे संभव है, यदि एक पग मैंने पूर्व में रख दिया तो दूसरा मुझे पूर्व में ही रखना पड़ेगा, ये मेरी व्यवस्था है। कबीर साहब हंस दिए, बोले बस कर्म करने में जीव इतना ही स्वतंत्र है। एक कर्म जो आपने किया उससे कुछ घटा, उससे उससे अंतर और बाहर जो जगत है उसमें कुछ घटा, अब आप विवश हैं, अब आप विवश हैं दूसरा पग उसी दिशा में रख देने के लिए। इसे ही इसे ही कर्म का कुचक्र कहा जाता है, इसे ही आवागमन का द्वंद्व संतों ने कहा है, इसे ही शंकराचार्य ने भव का रोग कहा है, आवागमन का द्वंद्व कहा है, कर्म का दुष्चक्र कहा है।
मुक्ति कैसे संभव है? कि कर्म करने से पहले आप सावधान हो जाएं। किसी ऐसी दिशा में आप अपना पहला पग रखें जहां दूसरा पग रखना और फिर उसी दिशा में यात्रा करते चले जाना आपको आनंद रूपी लक्ष्य की ओर लेकर जाए, आपको आपके लक्ष्य की ओर लेकर जाए, आपको अपने घर की ओर लेकर जाए। तो वापस चलते हैं एक बार कथा में। घुस तो गए अभिमन्यु चक्रव्यूह में, बाहर निकलना नहीं आता, टूट पड़े सब उन पर। और कथा कहती है, महाभारत में वर्णित ये प्रसंग कहता है कि दुर्योधन अधिक से अधिक पीड़ा देना चाहता था अभिमन्यु को। वो चाहता था कि इसके प्राण जल्दी से न जाएं, इसे जल्दी से मृत्यु ना आए। वो अधिक से अधिक कष्ट और अधिक से अधिक पीड़ा उस बालक को देना चाहता था। भांति भांति के प्रहार उन सब ने मिलकर किए। और मैं कई बार विचार करता हूं कि बिल्कुल ऐसी ही स्थिति जीव की भी है। संसार ना तो पकड़ने में आता है और ना ही छूटता है। ऐसा ही तो है संसार, ना तो पकड़ में आता है। कहाँ पकड़ में आता है संसार? कितना कोशिश करते हैं हम दुख से छूटने की, सुख को पकड़ने की, लेकिन कहाँ पकड़ में आता है सुख? कभी भी तो नहीं आता। इसीलिए तो गुरु साहब कहते हैं कि नानक दुखिया सब संसार। ना तो ये पकड़ में आता है, ना तो यहाँ पर सुख और आनंद किसी के हाथ आया, ना कभी यहाँ किसी का दुख से पीछा छूटा, तो ना तो पकड़ में आता है और ना और ना छोड़े छूटता है। छोड़ने का प्रयास भी कर लो तो भी नहीं छूटता। आप छोड़ दो तो ये आपको पकड़ लेगा। आप प्रयास करो तो कहीं ना कहीं पूर्व का प्रारब्ध, कोई ना कोई कर्म, कोई ना कोई परिस्थिति, कोई ना कोई व्यवहार आपको फिर जगत से बांध लेगा। भाई साधारण जीव की तो यही दशा है। अब कोई सिद्ध कोटि का महापुरुष हो, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, चर्चा तो आपके मेरे जैसे साधारण व्यक्तियों के लिए हो रही है, हम लोगों के लिए है। तो हमारी तो भाई यही दशा है। स्वयं रसिक अनन्य नृपति स्वामी श्री हरिदास जी महाराज बोध देने के लिए कहते हैं, अरे मोसो ना बिगाड़ बे को, हे प्रभु मैं तो बार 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 बनती बनती बात बिगाड़ता चला जाता हूं। मौसम कौन कुटिल खल कामी, ऐसा संतों का अनुभव है, ऐसा संतों का विचार है, ऐसा संतों का जीवन दर्शन है। तो फंसना आता है आपको मुझे, लेकिन निकलना नहीं आता। और फिर ये जो दुर्योधन और दुशासन है, ये जो काम और क्रोध हैं, ये जो लोभ मोह मद मात्सर्य हैं, ये जो विषय भोग है, ये जो लालसाएं हैं, जो इच्छाएं हैं, जो वासनाएं हैं, एक के बाद एक प्रहार आप पर और मुझ पर करती हैं, छूटता भी नहीं और पकड़ में भी नहीं आता। और अनंत काल से, अनंत काल से जीव कष्ट पा रहा है और पाता रहेगा यदि विवेक न जगा तो, यदि विवेक न जगा तो। इस चक्रव्यूह से, इस संसार रूपी चक्र से, इस आवागमन रूपी दुष्चक्र से बाहर आने की बस केवल एक युक्ति है, केवल एक, दूसरी नहीं। जैसा कबीर साहब ने कहा ना, पहला पग रखने में आप स्वतंत्र हैं, दूसरा नहीं। एक ही युक्ति है भाई, इस संसार रूपी दुष्चक्र से बाहर आने की एक ही युक्ति है, विवेक जगे। विवेक, विवेक अर्थात जब आप सावधान हैं, जब आप सजग हैं, पहला पग ही आप उस दिशा में रखते हैं जो दिशा प्रभु की ओर लेकर जाती है, जो दिशा सच्चिदानंद की ओर लेकर जाती है, जो दिशा जीवन के, जीवन के परम सुख की ओर लेकर जा रही है, जो रास्ता आनंद की ओर जाता है, वहीं आपने पहला पग रखा है। पर ध्यान रहे, मैं फिर दोहरा रहा हूं, बस पहला पग रखने में आप स्वतंत्र हैं, दूसरा नहीं। पहला पग आपने जिस दिशा में रखा, अब विवश हैं आप, दूसरा पग वहीं रखने को, उसी पग के पीछे चलने को, अब वही आपका मार्ग हो जाएगा। और मानिएगा, मेरी बात मानिएगा, इसीलिए मेरे महाप्रभु सचेत करते हैं, सावधान करते हैं। ना जानो छिन अंत, कवन बुद्धि घटई प्रकाशित। महाप्रभु कह रहे अरे जीव सावधान रहे, अंत समय तक सावधान रहे, जगा रहे, सचेत रहे, सजग रहे। पता नहीं किस क्षण कौन सा विचार, कौन सी वृत्ति, कौन सा संस्कार मन में जग जाए और सही मार्ग पे जाता जाता जीवन किसी अन्य मार्ग पर पड़ जाए। ये बात डराने के लिए नहीं है, ये बात धमकाने के लिए भी नहीं है, क्योंकि धर्म जो है, अध्यात्म जो है, वो डराने धमकाने का कार्य नहीं करता। ये बात केवल समझाने के लिए है, ये बात केवल जीवन के सत्य को बताने के लिए है, ये बात केवल उलझे हुए जीवन को सुलझाने के लिए है। जी हाँ, इसीलिए मैंने कहा एक ही युक्ति है बाप, दूसरी नहीं। एक ही युक्ति है, एक ही विधि है, एक ही मार्ग है कि आपका मेरा विवेक जग जाए, सोया विवेक। और कहीं से लाना नहीं है विवेक, कहीं से लाना नहीं है, आपके ही पास में है। मैं तो सदा कहता हूं, संसार को प्राप्त करने के लिए जो योग्यताएं अपेक्षित हैं, जो गुण चाहिए, वो आपके मेरे पास हो ना हो खबर नहीं, लेकिन प्रभु को पाने के लिए जो चाहिए वो आपके पास है, वो आपके भीतर ही है, वो आपको कहीं से लाना नहीं है, क्योंकि महामहिम ने वो आपको देकर भेजा है। विचार करिए, ये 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 बात कितनी सुंदर है, ये बात आ, ये बात मन को बल प्रदान करने वाली है कि प्रभु को प्राप्त करने के लिए जो चाहिए वो आपके पास है। आपको कहीं से लाना नहीं है, आपको किसी से मांगना नहीं है, आपको किसी से याचना नहीं करनी है। विवेक है आपके पास, लेकिन सोया है। बार बार संसार का चिंतन करने से, बार बार अपनी आत्मा के स्वर को अनसुना कर देने से सो जाता है विवेक।
और करते हैं आप और मैं ऐसा बार बार करते हैं। आ, संत कहते हैं उर प्रेरक हित चंद, वो अंतर्यामी तो बैठा है। होता है ना, अनुभव होता है, आपने भी किया होगा, मैंने भी किया है कि जब कोई अनुचित कार्य करने लगते हैं आप और मैं, जो नहीं करना चाहिए, तो कोई कोई है भीतर बैठा जो आपको मुझे एक बार तो कहता है कि नहीं भाई, ये रास्ता ठीक नहीं है, ये ये कार्य करने योग्य नहीं है। फिर हम अनसुना करते हैं अपनी आत्मा के स्वर को। और एक बात मैं यहाँ पर कहना चाहता हूँ, अगर कोई मुझसे पूछे ना पाप की परिभाषा क्या है, क्या होता है पाप, क्या है पाप, अपने आत्म तत्व का अनादर करना, ये सबसे बड़ा पाप है। जब भीतर बैठा अंतर्यामी रोके और आप उस स्वर को अनसुना कर दें, आप न सुने उसे, ये सबसे बड़ा पाप है भाई। इसका, इसी का परिणाम जीवन में ताप आता है। पाप का परिणाम ताप है। और जब आप अपनी आत्मा के स्वर को अनसुना करते हैं, जब आप अपने अपने भीतर बैठे उस अंतर्यामी के संकेत को नहीं देखते, देखते हुए भी नहीं देखते, सुनते हुए भी नहीं सुनते, तब तब प्रवृत्त होते हैं आप कुमार्ग की ओर, और जीवन भर जाता है पीड़ा से, जीवन भर जाता है वेदना से, दुख दुख से। और मानिए मेरी बात, जन्म जन्म से आपके मेरे साथ यही होता आया है। कोई भी, कोई भी, कभी भी, कहीं भी आपको गलत संकेत, गलत मार्ग दे सकता है, आपके हृदय में बैठा प्रभु कभी नहीं देगा। मंगल भवन अमंगल हारी, जो आपके भीतर बैठा है ना, वो मंगल भवन है, वो सब अमंगलों का हरण करने वाला है। एक बार एक संत के मुख से मैंने सुना था, मुझे बात बड़ी प्यारी लगी। संत ने कहा भगवान के सब नाम में भगवान का एक नाम है कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम, वो सब कर सकते हैं। दूसरे संत बोल पड़े, बोले एक काम है भगवान भी नहीं कर सकते। संत ने कहा ऐसा हो नहीं सकता, कुछ भी नहीं है ऐसा जो भगवान नहीं कर सकते हो। तो दूसरे महात्मा बड़े प्रेमी थे, बड़े अनुरागी थे, मुस्कुराते हुए कहने लगे किसी का अहित भगवान नहीं कर सकते, किसी का अमंगल भगवान नहीं कर सकते, वो मंगल भवन है, अमंगलहारी है, वो चाहे भी तो नहीं कर सकते। हित उनका स्वरूप है, हित उनका स्वभाव है, और वही वही हित चंद्र आपके मेरे हृदय में अंतर्यामी बन के बैठा है। मैं कई बार आपसे कहता हूँ, थोड़ा शांत होना, मन का कोलाहल, थोड़ी विचारों की भीड़ छटे तो सुन पाए आप आत्मा का स्वर, सुन पाए आप जीवन का संगीत जो बजता है आपके लिए, सतत बज रहा है। एक संत गाते थे, मुझे याद आ गया, कोई सुने चतुर सुजान, मुरलिया बाज रही, हो कोई सुने चतुर सुजान मुरलिया बाज रही। जब जब वेणु का निनाद किया श्री कृष्ण ने, रास बिहारी ने, तो वह वेणु की ध्वनि केवल गोपांगनाओं ने क्यों सुनी? क्या श्री कृष्ण ने पक्षपात किया था? नहीं, क्योंकि गोपी के उर अंतर में परम शांति थी। उसके मन में कोई और विचार ही नहीं था, उसके मन में कोई और विकल्प ही नहीं था, उसकी उसकी समस्त वृत्तियां समाहित हो गई थी श्री कृष्ण के अपने इष्ट आराध्य के चरणों में। मन बिल्कुल शांत। इसीलिए जैसे ही बजा वो प्रेम का संगीत, झट से सुना गोपी ने। और आत्मा तो कब से उसी को खोज रही है। आपका मेरा जो उर अंतर है वो उसी मुरली की ध्वनि का ही तो अन्वेषण कर रहा है। तुम ढूंढो मुझे गोपाल मैं खोई गैया तेरी, वंशी के स्वरनाद से टेरो, मधुर तान से मुझे पुकारो। राधा कृष्ण गोविंद हरि हर, मुरली मनोहर नाम तिहारो। अब मूक निहारूं बाट प्रभु जी, मैं गैया तेरी। खबर नहीं आपको मुझे खबर है कि नहीं, मुझे नहीं पता कि आपको मुझे इस बात की खबर है कि नहीं, पर आत्मा कब से आकुल है, व्याकुल है, बस उसी उसी वंशी का, उसी प्रेम का वो नाद, वो स्वर, वो संगीत सुनने के लिए। यल्लब्धवा पुमान सिद्धो भवति, अमृतो भवति, तृप्तो भवति, यज्ञात्वा मत्तो भवति, स्तब्धो भवति, आत्मा रामो भवति, चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। जिस जिसके कान में पड़ते ही, जिस जिस प्रेम के संगीत के कान में पड़ते ही तृप्त हो जाता है जीव सदा सदा के लिए। जाही लहे कछु लैन की चाह नहीं में होए, जयति जगत पावन करण प्रेम बरन यह दोए। तो मैं कह रहा था कि आ, इसी की तलाश है आपको मुझे, वही सुख आप और मैं खोज रहे हैं। और ये संभव है एक ही युक्ति से कि सजग हों आप और मैं, सावधान रहें। और सावधानी कर्म करने से पहले पहला पग हम उसी दिशा में उठाएं जो दिशा प्रभु की ओर जाती है, जो रास्ता प्रभु की ओर जाता है। और मानिए मेरी बात, एक बार इस दुष्चक्र में पड़ जाने के बाद निकलना कठिन है। आप और मैं जानते हैं कि कितना प्रयास करता है जीव, साधक तो कितना प्रयास करता है संसार से बचने का, संसार से छूटने का, पर कभी भीतर और कभी बाहर बांध लेता है ये संसार फिर से आकर, ये वृत्तियां, ये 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 व्यवहार, ये जगत।
ये, ये माया श्री कृष्ण की मोयो सब संसार। इसीलिए तो मेरे महाप्रभु कहते हैं कि यही डर ही डरप हरिवंश हित, जिन अब भ्रम ही गुण सलिल पर। बड़ा बड़ा गंभीर अर्थ श्री महाप्रभु के आचार्य चरण की इस पंक्ति का, इस वाक्य का। यही डर ही डरप हरिवंश हित। महाप्रभु कह रहे अरे जीव डरना चाहिए। ये जो मन त्रिगुण के जल पर विहरण करता है, बार बार संसार का स्पर्श करता है, बार बार संसार का चिंतन करता है, बार बार संसार का भोग करता है, जानता नहीं। हमारे ध्रुवदास जी कहते हैं, विषय चुगा जिन चुगै मन, चुगत कछुक सुख होई, अरे फिर फांसी ऐसी परे तीसम दुख ना कोई। मैं, मैं जब पहली बार श्री महाप्रभु की स्फुट वाणी की पंक्ति पढ़ी तो मुझे लगा कि आचार्य तो निर्भय करने के लिए होता है और महाप्रभु कह रहे हैं डरिए, इससे डरिए। फिर अब समझ में आता है थोड़ा सा क्यों कहा महाप्रभु ने यही डर ही डरप हरिवंश हित। एक पग यदि गलत दिशा में रखा फिर ये दुष्चक्र आरंभ हो जाएगा, कठिन हो जाएगा इससे निकलना, फिर फांसी ऐसी पर है तीसम दुख ना कोई। और युक्ति बताते हैं, मार्ग देते हैं, जिहि नामनि मंगल लोक तिहु सु हरि पद भज न विलंब कर, हरि पद भज न विलंब कर। कृपा जल दे नानक सारंग को, हुए जाते तेरे नाम वासा, मोहे आही प्यासा तेरे नाम वासा। तो जहां से मैंने आरंभ किया कि ये दशा होती है आपकी मेरी इस चक्रव्यूह में फंस जाने के बाद। और इस चक्रव्यूह से निकलना कौन जानता है? श्री कृष्ण या फिर अर्जुन। अर्थात या तो भगवान जानते हैं और या फिर भक्त जानते हैं। अब भगवान तो भाई कहाँ ढूंढे कहाँ खोजे, ये तो आपके मेरे सामर्थ्य की बात नहीं है। भगवान को खोजा नहीं जा सकता, भगवान को तो पुकारा जा सकता है। और मैं तो यही कहता हूँ, सदा से कहता हूँ, बार बार कहता हूँ, पुकारिए भगवान को, कृपा की याचना करिए, और प्रभु की कृपा होगी तो क्या होगा? हरि की कृपा होती है तो हरि के प्यारे भक्त मिलते हैं, हरि की कृपा होती है तो हरि के प्यारे संत मिलते हैं। और मेरे रैदास जी महाराज कहते हैं, करें कथा और अर्थ विचारें, आप तरें औरन को तारें। कह रैदास मिले हरिदासा, जन्म जन्म की पूरी आशा। आज के दिवस पे मैं जाऊं बलिहारा, मेरे घर आया राजा राम जी का प्यारा। संत मिलेगा तो प्रभु की बात करेगा, प्रभु की चर्चा करेगा, श्रवण होगा, कीर्तन होगा, मनन होगा, अर्चन होगा, वंदन होगा, फिर फिर प्रभु से संबंध बनेगा, सुख पाएंगे आप और मैं। इसी विधि से जीव सुख पाता है। तो प्रसाद देता है भक्त किसका? भक्ति का। और भक्त और भगवान में अगर कोई एक बात है जो बिल्कुल एक सी है तो भक्ति तो है। भक्त भक्ति और भगवान। तो जैसा मैंने कहा कि इस चक्रव्यूह से निकलना है तो भगवान जानते हैं या भक्त। भगवान की कृपा से भक्त मिले और भक्त की कृपा से भक्ति, और मुक्त हो जाएं आप और मैं, जीवन मुक्त। फिर जीवन भी हो और मुक्ति भी हो, और आप और मैं भी गा पाए। ओ तन गुदड़ी मन धागा, हरि रंग लागा री मई नाम रंग लागा। हो हंसा की गति हंसा जाने, कहा जाने गो कागा, हरि रंग लागा री मई नाम रंग लागा। कहत कबीर सुनो भई साधो, मन का संशय भागा, हरि रंग लागा री मई नाम रंग लागा, नाम रंग लागा, राम रंग लागा, राम रंग लागा, श्याम रंग लागा। श्रवण, कीर्तन, स्मरण, अर्चन, वंदन, दास्य, सख्य, आत्मनिवेदन। श्रीमद् भागवत का ये नवधा भक्ति का सूत्र अनुपम है और अमूल्य है। और मेरे मन में प्रेरणा हुई कि एक प्रक्रिया है ये, एक के साथ दूसरी घटना घटती है, फिर फिर दूसरी के साथ एक और हलचल होती है जो आपकी चेतना का उत्थान करा के आपको कहीं और ले जाती है। किस प्रकार एक एक पग पर भक्ति विभूषित करती है दैवी संपत्ति से, कुछ इसकी चर्चा आने वाले कुछ दिनों में आप और मैं करेंगे। तब तक स्मरण करिएगा, चिंतन करिएगा, विचार करिएगा। श्री हरिवंश प्रणाम।